नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand के पारा शिक्षक फिर आंदोलन की तैयारी कर रहे। वेतनमान की मांग को लेकर राज्य के पारा शिक्षक फिर से आंदोलन की तैयारी कर रहे हैं। 11 सितंबर को सामुदायिक सहायक अध्यापक संघ एवं Jharkhand राज्य सहयोगी शिक्षक संघ की संयुक्त बैठक होगी। शिक्षक विधानसभा मैदान में जमा होंगे। बैठक में पारा शिक्षक वेतनमान को लेकर आगे की रणनीति तैयार करेंगे। बता दें, विनोद तिवारी व विनोद बिहारी महतो ने बताया कि बैठक में शिक्षकों के लिए बनाई गई सेवा शर्त नियमावली के अनुरूप अब तक हुई कार्रवाई व वेतनमान की मांग पर विचार किया जाएगा। सेवा शर्त नियमावली में चार फीसदी मानदेय बढ़ोतरी की बात कही गई थी, पर अब तक इस मामले में कोई कार्रवाई नहीं की गई है। प्रमाण पत्र सत्यापन के नाम पर मानदेय भुगतान भी रोक दिया गया है। शिक्षकों से प्रमाण पत्र सत्यापन के लिए पूर्व में ही राशि जमा ली गई थी। विभाग द्वारा फिर से राशि मांगी जा रही है। शिक्षकों ने फिर राशि जमा की है। इसके बाद भी समय पर प्रमाण पत्र का सत्यापन नहीं कराया गया। अग्निवीर बनने वाले युवा का बाधा बन रहे जनप्रतिनिधि। सेना की ओर से इन दिनों राजधानी के मोराबादी मैदान में अग्निवीरों की बहाली की जा रही है। इस बहाली में भाग लेने के लिए राज्य के कोने कोने से युवा पहुंच रहे हैं। उनके पास इसमें भाग लेने के लिए जरूरी दस्तावेज भी हैं, लेकिन वार्ड पार्षदों के रूखे व्यवहार और लापरवाह रवैया के कारण राजधानी के ही युवा इस बहाली के लिए जरूरी दस्तावेजों की बाधा पार नहीं कर पा रहे। दरअसल अग्निवीर योजना के तहत सेना की बहाली में शामिल होने वाले युवाओं को जातीय आवासीय चरित्र सहित अविवाहित होने का प्रमाण पत्र साथ में लेकर आना है। बहाली निदेशक का कहना है कि उक्त प्रमाण पत्रों को मुखिया, सरपंच अथवा अपने क्षेत्र के वार्ड पार्षद से अभिप्रमाणित करवा कर लाना है। जिन अभ्यर्थियों के पास उपरोक्त प्रमाण पत्र नहीं होंगे उन्हें बहाली में शामिल नहीं किया जाएगा। इधर राजधानी के कुछ क्षेत्रों से शिकायत मिल रही है कि संबंधित वार्ड पार्षद युवाओं का प्रमाण पत्र सत्यापित नहीं कर रहे हैं। धनबाद मुठभेड़ में मारे गए शुभम ने घर में कही थी नौकरी लगने की बात। धनबाद के बैंक मोड़ स्थित मुथूट फिनकॉर्प में डकैती के दौरान मारा गया भूली बी ब्लॉक निवासी इक्कीस वर्षीय शुभम सिंह उर्फ रॉबर्ट उर्फ रैबिट पटना में रह रहा था। एक वर्ष पूर्व उसने अपने घर वालों को बताया था कि उसकी डिफेंस में नौकरी लगी है। इसी खुशी में उसके घर वालों ने पूरी मोहल्ले में मिठाई बांटी थी। बताया जाता है कि धनबाद में इन दिनों शुभम काफ़ी कम ही रह रहा था। पहले पढ़ाई के नाम पर वह पटना में और बाद में नौकरी के नाम पर वह बाहर रहने लगा था।
पिछले दस दिनों से वह धनबाद में ही था, मगर घर नहीं गया। शुभम और उसके बाकी साथी गांधीनगर रोड स्थित बाबूलाल गली में किशोर सोनी के घर में किराए पर रह रहे थे। मंगलवार की शाम एसएसपी संजीव कुमार ने पत्रकारों से बातचीत में बताया कि 4 सितंबर को यह लोग किशोर सोनी के घर में रहने आए थे, लेकिन उसके पहले से पिछले दस दिनों से यह लोग धनबाद में अलग अलग जगह पर कर रैंकिंग कर रहे थे। गिरिडीह में युवती को बीवी बता जबरन आश्रम ले जा रहा था बाबा। Jharkhand में एक बाबा को जबरन युवती का हाथ पकड़ना और उसे आश्रम ले जाने की जिद काफी महंगा पड़ गया। बता दें, घटना गिरिडीह जिले की है, जहां के बेगाबाद थाना क्षेत्र के सोनबाद में आश्रम के स्वामी और आदिवासी लड़की के बीच प्रेम प्रसंग के मामले को लेकर जमकर हंगामा हुआ। दरअसल देवघर के एक आश्रम के उदय महाराज अनीता मुर्मू नामक युवती को जबरदस्ती हाथ पकड़कर अपने साथ आश्रम ले जा रहे थे। इसी बीच हॉस्टल के लगभग 50 की संख्या में छात्रों ने नजर पड़ गई। फिर क्या था, सभी ने जमा होकर हंगामा किया और आश्रम के उदय महाराज की पिटाई कर दी। इस बीच स्थानीय मुखिया और ग्रामीणों की मदद से महाराज को आदिवासी युवती के चंगुल से बचाया गया। कैश कांड में फंसे विधायकों ने कोर्ट से मांगा आठ सप्ताह का समय। Jharkhand के बहुचर्चित कैश कांड में फंसे कांग्रेस के निलंबित विधायकों ने विधानसभा अध्यक्ष के कोर्ट से आठ सप्ताह का समय मांगा है। Jharkhand कांग्रेस से निलंबित तीन विधायक इरफान अंसारी, राजेश कच्छप, नमल बिक्सल को गाड़ी के दल बदल के मामले में बुधवार को विधानसभा अध्यक्ष के कोर्ट में सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान दोनों पक्ष के अधिवक्ता के साथ साथ निलंबित विधायक भी ऑनलाइन जुड़े थे। कैश कांड में फंसे कांग्रेस के विधायकों के खिलाफ कांग्रेस विधायक दल नेता आलमगीर आलम की शिकायत पर विधानसभा अध्यक्ष रविन्द्रनाथ महतो ने सुनवाई की। सुनवाई के दौरान निलंबित विधायकों के अधिवक्ता इंद्रजीत सिंह ने विधानसभा अध्यक्ष से आठ हफ्ते का समय मांगा है। उनका कहना था कि तीनों विधायक फिलहाल कोलकाता में हैं। बीजेपी के ब्राह्मण नेताओं पर सीएम Hemant ने की टिप्पणी। Jharkhand के dumka जिले की बेटी की हत्या के बाद लगातार उसके परिवार से लोगों के मिलने का सिलसिला जारी है। इसी क्रम में गोड्डा सांसद निशिकांत दुबे, दिल्ली सांसद मनोज तिवारी और कपिल मिश्रा ने भी dumka जाकर परिजनों से मुलाकात की थी। अब इस मामले को लेकर सीएम हेमंत सोरेन ने बीजेपी पर निशाना साधा है। विधानसभा के विशेष सत्र के दौरान सदन में तीनों नेताओं पर टिप्पणी करते हुए हेमंत सोरेन ने कहा कि dumka में दुख व्यक्त करने के लिए तीन ब्राह्मण निशिकांत दुबे, मनोज तिवारी और कपिल मिश्रा पहुंचे, लेकिन स्थानीय नेता सुनील सोरेन को छोड़ दिया। सोरेन ने कहा कि जब हमने इस बात पर सवाल उठाया तो बाबूलाल मरांडी ने दूसरी घटना में सुनील सोरेन को अपने पास बैठा लिया। सीएम ने कहा कि उनका चेहरा इतना भयावह, इतना डरावना और इतना क्रूर है कि वे उसे पहचानना आसान नहीं है, लेकिन सत्ता पक्ष इतनी क्रूरता और उनकी सोच को भली भांति जानता है। अगली बार आप लोग अपना जमानत भी नहीं बचा पाएंगे।
मांदर की थाप पर झूमे सीएम हेमंत सोरेन। आदिवासियों का प्रकृति पर्व का महापर्व कर्मा पूरे Jharkhand में हर्षोल्लास के साथ मनाया जा रहा है। जगह जगह इसको लेकर सांस्कृतिक कार्यक्रमों का भी आयोजन किया जा रहा है। लोग मांदर की थाप पर झूमते, नाचते और प्रकृति का धन्यवाद देते नजर आ रहे हैं। बता दें, सीएम हेमंत सोरेन ने भी अपनी पत्नी और बच्चों के साथ कर्मा का त्यौहार मनाया। करम पूजा महोत्सव महादेव टोली के लोअर चुटिया रांची में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन अपनी पत्नी कल्पना सोरेन के साथ पहुंचे। इस दौरान राज्यसभा सांसद महुआ मांझी भी मौजूद रहीं। पलामू के पांकी विधायक और मनातू बीडीओ में शाहमात का खेल जारी। पांकी के विधायक कुशवाहा डॉक्टर शशि भूषण मेहता और मनातू के प्रखंड विकास पदाधिकारी सुनील प्रकाश के बीच दो माह से शाहमात का खेल जारी है। प्रखंड विकास पदाधिकारी ने विधायक के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज कराई है। इससे पहले विधायक ने प्रखंड विकास पदाधिकारी के खिलाफ राज्य के ग्रामीण विकास मंत्री और ग्रामीण विकास विभाग के सचिव को भी पत्र लिख शिकायत की थी। बता दें, 16 जुलाई को भाजपा विधायक डॉक्टर शशि भूषण मेहता समर्थकों के साथ मनातू प्रखंड कार्यालय पहुंचे थे। प्रखंड विकास पदाधिकारी के कार्यालय में नहीं मिलने पर विधायक उनके आवास में पहुंच गए। विधायक का आरोप था कि प्रखंड विकास पदाधिकारी ऑफिस आवास में घर में बैठकर शराब पी रहे थे। इस मामले को लेकर विधायक ने धरना दिया था और कार्रवाई की मांग की थी। इटखोरी में पर्यटन विकास के लिए खर्च होंगे 500 करोड़ रुपए। राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के द्वारा इटखोरी के धार्मिक स्थल भदुली के विकास में रुचि दिखाना छोटी मोटी बात नहीं है। बता दें, भदुली के प्रति राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग की ऐसी रुचि आने वाले समय में एक ऐतिहासिक धार्मिक स्थल के लिए पर्यटक विकास का नज़ारा पेश कर सकती है। खासकर भदुली में पर्यटन विकास के लिए बनाए गए 500 करोड़ रुपए के मास्टर प्लान की योजना धरातल पर उतर सकती है। दरअसल मंगलवार को राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग की सदस्य रिनचेन लहामो का भदुली मंदिर का दौरा इत्तेफाक नहीं था। आयोग में बौद्ध धर्म का प्रतिनिधित्व करने वाली रिनचेन लहामो धार्मिक स्थल भदुली में पर्यटन विकास की संभावनाओं की तलाश में आई थी। रांची रेलवे स्टेशन पर लगा एक स्टेशन एक उत्पाद योजना का स्टॉल। केंद्रीय बजट में घोषित एक स्टेशन एक उत्पाद योजना के अंतर्गत रांची रेल मंडल के रांची स्टेशन पर योजना के सातवें चरण स्पेल चार के अस्थायी स्टॉल का शुभारंभ किया गया। बता दें, बुंदेलखंड महिला विकास संगठन बरवाडीह Jharkhand द्वारा हस्तशिल्प कला, हाथ से बुने हुए थैलों, विभिन्न प्रकार के जूट बैग, जैविक उत्पाद में आयुर्वेदिक पाचक चूर्ण तथा चौदह प्रकार के अचार जैसे आंवला, गाजर, करेला, आम आदि का स्टॉल लगाया गया।
साथ ही और भी विभिन्न उत्पादों की प्रदर्शनी सह बिक्री केंद्र का पंद्रह दिवसीय अस्थायी स्टॉल लगाया गया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.